Hello everyone, तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं class9 का एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 1। तो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया हुआ है। State whether the following statements are true और फॉल्स, है ना, कि जो स्टेटमेंट दिया हुआ है वो ट्रू है या फॉल्स है और इसका जस्टिफिकेशन भी हमको इसमें करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, every irrational number is a real number, है ना, कि ए, हर एक इरैशनल नंबर क्या रैशनल रियल नंबर है। तो रियल नंबर को मैंने आपको इंट्रोडक्शन क्लास में काफ़ी अच्छे से समझाया था, है ना, तो चलिए यहाँ पे भी समझाते हैं। रियल नंबर मतलब कि any number that can be represented on the number line is called a real number, है ना। मतलब कि कोई भी नंबर को हम ये नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे जीरो होता है, यहाँ पे वन टू थ्री इधर चला जाता है और इधर minus one minus two minus three चला जाता है, है ना। तो कोई भी नंबर, है ना, को हम लोग इस नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करते हैं तो उसको रियल नंबर बोलते हैं, ठीक है। या फिर एक और इसका डेफिनेशन है कि rational number plus irrational number together form a real number, है ना, ये भी इसका डेफिनेशन एक है। तो हम लोग हर एक नंबर्स को जो इरेशनल होते हैं, इरेशनल बोलने का मतलब है स्पेशल टाइप से नंबर होते हैं, root two, root three, root fifteen का बात कर ले, या फिर हम लोग पाई का बात कर ले, पाई का वैल्यू हो जाता है ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो ये हम इसमें रिप्रेजेंट कर सकते हैं ना। और रूट टू, रूट टू का भी अपना एक वैल्यू होता है one point four one four something है ना, तो उसको हम लोग नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये जो every rational number is a real number, हर एक रैशनल नंबर क्या रियल नंबर है, तो ये हो जाएगा सबसे पहले ट्रू, ठीक है। सेकंड क्या बोल रहा है, every point on a number line is is in the form of under root m, है ना, where m is the natural number, है ना। मतलब कि ये बोल कि हर एक नंबर लाइन पे uh, हर एक पॉइंट पे जो नंबर होते हैं वो रूट एम के फॉर्म में होते हैं, जहाँ पे एम जो है वो क्या है, नेचुरल नंबर। तो नेचुरल नंबर हम आप जानते हैं क्या होता है, पॉजिटिव नंबर जितना होता है वन टू थ्री फोर फाइव, है ना, और जितने आगे तक चल, चलते जाइए पॉजिटिव में, तो सबको हम लोग क्या बोलते हैं, नेचुरल नंबर। लेकिन हम लोग जानते हैं नंबर लाइन में नेगेटिव नंबर भी आता है, तो इस ये तो ये क्वेश्चन तो ऐसे ही फॉल्स हो गया कि एम जो है यहाँ पे नेचुरल नंबर होगा, तो ये फॉल्स हो गया हमारा, ठीक है। और थर्ड में क्या बोल रहा है, every real number is an irrational number, हर एक रियल नंबर इरेशनल नंबर होते हैं, है ना। मतलब क्वेश्चन वन ही टाइप में पूछ रहा है, एवरी रियल नंबर उल्टा कर दिया बस, है ना, बाकी दोनों सेम है। क्या हर रियल नंबर इरेशनल नंबर होते हैं, तो ये हो जाए उल्टा कर दिया है, तो ये उल्टा कर देने पे गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पूछ रहा है एवरी रियल नंबर, हर एक रियल नंबर क्या इरेशनल नंबर है, तो रियल नंबर में क्या आ जाता है, रैशनल नंबर भी आ जाता है ना, आर रैशनल नंबर आ जाता है। रैशनल नंबर मतलब कि जो पी बाई क्यू के फॉर्म में रहता है, जहाँ Q is not equal to zero होता है, है ना। तो रियल नंबर में रैशनल नंबर भी आ जाते हैं, है ना, इरेशनल नंबर भी आते हैं लेकिन रैशनल नंबर भी आते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा फॉल्स। तो ये था आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 1 ऑफ एक्सरसाइज 1.2। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।